2024 का आगाज हो चुका है, लेकिन 2024 में कुछ एक नया ही होने वाला है। वो होने वाला क्या है कि इस साल दिवाली दो बार आने वाली है। पहली आने वाली है 2024 की जनवरी में 22 जनवरी को, जब अयोध्या में रामलला की स्थापना होगी, और एक दूसरी दिवाली जो अपने तय समय पर आने वाली है। आज मैं रत्नाकर मलिक आपका स्वागत करता हूं सुराज्य से राम राज्य की ओर एक संघर्ष यात्रा में। और इस यात्रा में मेरे साथ में आज स्टूडियो में मौजूद है जयंत दीक्षित जी, जिनका मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बहुत बहुत स्वागत है जयंत जी आपका।
धन्यवाद।
जयंत जी का स्वागत मैं इसलिए भी कर रहा हूं क्योंकि इस संघर्ष यात्रा के आप साक्षी रहे हैं। आपने इस संघर्ष यात्रा के जो आगाज हुआ था वो भी आपने किया हुआ है। तो अब जब 2022 जनवरी 2024 में जो स्थापना होने वाली उस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले संघर्ष यात्रा की जो शुरुआत आपने की थी हम उस पर बात करेंगे। कैसे इसकी शुरुआत हुई थी और क्या सपना और क्या आपके दिल में क्या जज्बा था जिसको लेकर आपने इस यात्रा की शुरुआत की थी, जरा हमारे दर्शकों को बताइए।
यह जो आंदोलन है वो करीब करीब 500 वर्ष से वर्ष का ये संघर्ष है, उसमें राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मैं कार्यवाह था हमारी शाखा का, और उस आंदोलन में सक्रिय सहभाग हमने लिया था।
जी।
घर घर जाकर जिस प्रकार से संघ की ओर से निर्देश आते थे उस प्रकार से उस कार्यक्रम को हम करते थे। नाइन्टी नाइन में मैंने, मेरा तो काम था वहीं पे शाखा में रहना, और इसके अलावा जी मुझे जो दायित्व मिला था उसमें शाखा से हमारी टीम को भेजना था, तो उसमें मेरे घर के भी चार लोग गए थे और मैं उस समय नहीं जा पाया था, पर 92 में मेरा नंबर लगा था और मैं उस पूर्ण माने जो बाबरी ढांचा जो गिरा है उस संघर्ष में मैं वहीं पे था, उस ढांचे के ऊपर में भी था।
जी। आपको दायित्व दिया गया था। जी। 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 अयोध्या में। जी, जी, जी। मतलब जो पूरे देश ने देखा कि किस तरह से वो संघर्ष की शुरुआत हुई थी, कितना जो अन्याय अत्याचार भी वहां पर हुआ था, कई लोगों की जानें भी वहां पर गई थी। तो किस तरह से आपकी जो उस वक्त की जो एज रही होगी या उस वक्त का जो जज्बा रहा होगा, तो क्या भावना थी उस वक्त आपकी?
नहीं, युवा युवा था तो उस समय एक जोश रहता ही है, वो जोश पहले से था, घर का वातावरण भी वैसे था, हमारे पिताजी भी उसी सब इसमें रहते थे और वातावरण ही ऐसा था कि उसमें हम जब गए तो nagpur में मेरे साथ में एक मेरा भाई आया था, फूफा का लड़का था, और जब हमको छोड़ने आया था, मैं वातावरण की बात बताऊं तो छोड़ने आया था तो वो भी गाड़ी में बैठ गया और जय श्री राम करके घर में बता दीजिएगा कि मैं चल रहा हूँ, बाहर गांव का रहने वाला, और हमारे साथ में चल बैठा था।
जी। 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 वो लहर ही ऐसी थी कि उस लहर में जो भी उस लहर को देखता था, आपको आपका जो जज्बा देखता होगा, आपकी जो नारेबाजी भी होती होगी उस उसको देख के हर कोई उस बहाव में शामिल होने की ही काम
जी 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 जी। उस शब्दों में प्रकट करना बड़ा कठिन काम है।
जी, राम नाम की लीला ही हम कहते हैं कि ऐसे कि जब एक बार राम का नाम अपने मुंह पे आ जाता है तो उस लहर में सब कोई अपने हम खुद ब खुद उसमें सम्मिलित हो जाते हैं। जैसे कि जब लंका जाना था तो हर शिला में जब राम का नाम लिखा गया तो जो वो तैरने लगी थी, उसी तरह इस बार भी राम शिला जो है वहां पर कार सेवा के माध्यम से वहां पर ये सारा कार्यक्रम हुआ था।
बिल्कुल।
कुछ ऐसी घटनाएं जो आपके दिल को झकझोर दी गई हो उस वक्त की, जयंत जी?
एक बताने जैसी ऐसी घटना है कि हम लोग वहां पे जब गए थे, हमारा उसी, उसी गांव में रहने की व्यवस्था हमारी थी, और जब डिमोलिश हुआ था वो ढांचा, तो डिमोलिश होने के बाद में और दूसरा मंदिर बनने तक, टेम्पररी जो मंदिर बनने तक, माननीय कल्याण सिंह जब मुख्यमंत्री थे उन्होंने अपना इस्तीफा नहीं दिया था, और उस समय में सेंट्रल की फोर्स <clears throat> उस गांव तक पहुंची थी, पर उस अंदर नहीं आ सकती थी क्योंकि मुख्यमंत्री ने ऐसा आदेश नहीं दिया था।
जी। जी। ढांचा, जी। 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 जी।
जब तक कि राज्य की मंत्री, हाँ, राज्य की सरकार जब तक के अलाउ नहीं करती तो सेंट्रल का फोर्स वहां जाता नहीं।
परमिट नहीं किया था उनको, जा, नहीं जा सकता।
उस कारण वहां पे वो आकर खड़ी थी सामने, और उसी क्षेत्र में हम लोग वहीं पे थे। और उस समय में हमारे साथ में एक महिला थी, उस समय उनकी उम्र करीब करीब पचास से पचपन थी, और हमने वो जो बोलते हैं कि ये एक महिला दुर्गा का रूप करके जैसे धारण कर लिया था, वैसे ही उस औरत ने उस समय में दुर्गा का रूप धारण कर लिया था।
जी। जी।
और सबको माने सामने रास्ते में, रास्ते में आकर सबको, बच्चों को, हमारे बच्चों को कोई ले नहीं सकता, कोई कोई इधर कार्रवाई नहीं कर सकता, एकदम उसके अंदर जो ये माँ, हाँ, उसने दुर्गा का रूप धारण कर लिया कि हमारे बच्चों को हम प्रोटेक्ट कर सके।
एक माँ के सदृश उसने अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए वो दुर्गा का रूप धारण कर। आप स्वयंसेवक संघ के सक्रिय कार्यकर्ता रहे हैं। उस स्वयंसेवक संघ आरएस की जो भूमिका रही है उसके तरफ जब हम देखते हैं तो एक डिसिप्लिन, एक नियम के तहत सारी ये जो है किसी भी कार्य को नियम के अंतर्गत किया जाता है। तो इसके बारे में आप कहना क्या, कैसे क्या कहना चाहेंगे कि क्या आपकी जो सारी जो योजनाएं थी यहाँ से निकलकर वहां तक जाना, इसके लिए कुछ रूपरेखा तैयार की गई थी?
रूपरेखा वो तो उस हर एक का अपने अपनी शाखा से तय था कि कौन-कौन जाएगा, पर एक बताने लायक व्यवस्था ऐसे बताऊं कि सभी बोलते इतने शिस्तबद्ध इस, इस प्रकार से जाने वाले लोग, उसमें उस दिन ऐसा क्या हो गया कि उसको ढहा दिया गया है।
जी। जी। जी।
तो रामचंद्र जी करके उस समय में राम जन्मभूमि न्यास के महामंत्री थे।
जी।
उन्होंने पहले उससे पहले दिन जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उस समय उन्होंने बताया था, एक बहुत सुंदर उदाहरण दिया था कि माननीय कि हनुमान जी मान सीता मैया को मिलने के लिए लंका गए थे,
जी। जी, उनका पता ठिकाना ढूँढने के लिए।
ठिकाना ढूँढने के लिए गए थे, पर रावण ने उनको पकड़ लिया और उनके पूंछ पे आग लगा दी, तो इस कारण उन्होंने उस लंका को ढा दिया।
जी। जी। जी।
तो अगर हमारे साथ में ऐसा होता है तो कुछ भी हो सकता है, ऐसा संकेत भी उन्होंने दिया था।
जी। जी, यानी कि कार सेवा करने गए वाले जो हम दर्शकों को रूबरू कराना चाहता हूँ कि जयंत सर ये कहना चाहते हैं, जब कार सेवा करने के लिए गए तो एक बहुत ही शांतिपूर्ण और सुचारू ढंग से जाने का जो जो था वो संकल्प था, लेकिन जहाँ छेड़छाड़ हुई तो वहां पर जो विपरीत परिणाम जो है वो उसके कारण हुए हो सकते थे। और यही उदाहरण जो है हनुमान जी जब लंका में गए और सीता मैया को उन्होंने ढूंढ भी लिया, उसके पश्चात जब उन्हें पकड़ा गया तो उनके पूंछ में आग लगा दी। उसके बाद का जो लंका का जो विध्वंस है जो हनुमान जी ने किया वो तो सर्वश्रुत है ही। हम उस संघर्ष यात्रा को अब यहाँ तक लेके आए और जैसा कि आपने कहा कि 400 साढ़े चार सौ साल पुराना ये संघर्ष है, अब उसका कहीं ना कहीं अंत होता हुआ नजर आ रहा है और अब एक अच्छी शुरुआत, जैसे हम कह रहे हैं कि सुराज्य से राम राज्य की ओर, इस चेंज ऑफ फॉर्मेशन को आप किस तरह से देखते हैं जयंत जी?
ये बीच में का जो कार्यकाल था, हमने एक लेख पढ़ा है दैनिक भास्कर में, कुछ कभी आया था कि नवयुग निर्माण की प्रसव पीड़ा।
जी। जी। जी।
तो वह कार्यकाल ऐसा था कि नवनिर्माण नवयुग निर्माण की वह प्रसव पीड़ा थी। अब उसमें से अच्छे दिन आ गए हैं और सनातन धर्म को इस प्रकार और संपूर्ण भारतवर्ष को उन्नति की ओर ले जाने का समय आ गया है और इस जा इस मंदिर के निर्माण से वह शुरुआत हो गई है, ऐसा हम समझते हैं।
किस तरह की तैयारियां जो है nagpur शहर से लेकर तो अयोध्या तक जो है आपने और आपके कार्यकर्ताओं ने करके रखी है ताकि हम 22 जनवरी का जो दिन है उसको उत्साहपूर्ण तरीके से मना सकें?
वैसे तो बताया गया है कि एक तारीख, मैंने अभी एक तारीख से लेकर एक जनवरी से लेकर 22 जनवरी तक हम लोग हर घर में अक्षता लेकर जा रहे हैं कि आप राम जन्मभूमि में जाए, दर्शन ले।
1 जनवरी से। जी।
उस दिन तो बहुत रश होगा, उस दिन को छोड़कर जब भी अपने समय मिलता है उस दिन राम जन्मभूमि के दर्शन करे। इसके लिए हम लोग अक्षता लेकर जा रहे हैं। और 21 तारीख को हमारे बस्ती में एक शोभा यात्रा निकलने वाली है और जैसे ही दिवाली हर साल मनाते हैं उसी प्रकार से दिवाली जैसे ही वातावरण को हम मनाएंगे।
जी।
और 22 तारीख को हर मंदिर में हम उसका जल्लोष करेंगे और उसको यात्रा वहाँ जो दर्शन होगा वो टीवी पर देखेंगे।
आने वाले समय में राम राज्य की जो संकल्पना जो आप आम जनता जब हिंदू परिवार जो करते हैं तो उस संकल्पना को साकार करने के लिए किस तरह से ये जो उत्सव जो है ये किस तरह से सहायक सिद्ध होगा?
वातावरण बनाने के लिए यह अच्छा मौका है और अच्छा वातावरण इस कारण बन रहा है। संपूर्ण भारत ही नहीं, संपूर्ण विश्व में एक अच्छा सक्रिय वातावरण बन रहा है। इसका मुख्य कारण ऐसा है कि केंद्र में भी सरकार जो है वो सरकार खुद होकर इस विचार की है कि इसको अपनी जो संस्कृति है, अपनी जो विरासत है, उस विरासत को हम संजोए हुए उसके साथ साथ में चले। पहली बार ऐसा हुआ है कि हमारी विरासत के माने हमारे जो इतिहास है, इतिहास को लोगों ने सामने लाया है और उसको आदर्श करके हम अपने चरितार्थ कर रहे हैं।
कहीं ना कहीं वो जो दर्द था जो 1990 और उन्नीस में जो बहुत से लोगों के साथ में जो घटनाएं घटी, दुर्घटनाएं घटी, कई लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी, कई तरह के छल से उनको गुजरना पड़ा। तो आज इस क्षण में कहीं आपको लगता है कि उनके जख्मों पर मरहम लग, लगा है इस घटना से या लग सकता है?
जब एक तो आनंद है, जो भी व्यक्ति, जो भी कारसेवक वहां गया होगा, क्योंकि उस समय में तो इसका इतना सब अच्छा होगा इसकी जानकारी भी नहीं थी, सब हमको करना है बस उसी जोश में सब गए थे।
जी।
पर अभी आनंद महसूस करते हैं कि चलो हमारे जीवन में हमने उसको देख, देखा है। बहुत लोग हैं कि जो बेचारे उस समय में जो सामने थे उस अभी हम अस्तित्व में नहीं है वो उनका, पर वो उसका लाभ नहीं ले सके।
जी।
पर हम म्हणजे मराठी में जिसको बोलते याची देही याची डोळा, आपण चांगलं मोठं मंदिर आपण बघू शकतो आहे। आणि इस भारतवर्ष में, हाँ, भारतवर्ष में इसको हम मना रहे हैं, तो बहुत आनंद का समय है।
एक कहीं ना कहीं समाधान है। आप हमारे माध्यम से जो दर्शक देख रहे हैं उन्हें किस तरह से निमंत्रण देना चाहेंगे इस पूरे उत्सव के लिए?
इस उत्सव में आप, आप जहां भी रहेंगे वहां अपने घर के पास में जो मंदिर होगा, जहां आपके बस्ती में कार्यक्रम होगा, उस कार्यक्रम में सम्मिलित होइएगा। सुबह सुबह उठकर अपना प्रातः स्मरणीय सब काम निपटा कर उस देवल में जाइएगा, वहां सम्मिलित होइए, होइएगा और आनंद व्यक्त कीजिएगा। आपके लिए भी ये बहुत आनंद का समय रहेगा।
बिल्कुल जयंत जी, आपने जैसा कि कहा कि पूरे भारतवर्ष के लिए एक बहुत ही आनंद का समय है। हम सभी दर्शकों को भी जयंत सर के माध्यम से इनवाइट करते हैं कि इस ऐतिहासिक क्षण के हम साक्षी हों। और जयंत सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमारे स्टूडियो में आकर बातचीत की और आप इस संघर्ष यात्रा जिसे हम कहते हैं सुराज्य से राम राज्य की ओर, इसके शुरुआत से साक्षी रहे हैं और आने वाले इस आने वाले इस दिवाली के भी दो बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस के भी आप साक्षी रहने वाले हैं। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
धन्यवाद।